सागर में मिल जाए, चाहे गंगोत्री में मिल जाए, यमुना में मिल जाए, सरयू में मिल जाए, जल तो जल रहता है। आस्था श्रद्धा है तो मानो तो देव, नहीं पत्थर तो है ही। ये विश्वास की बात है।
मैंने सिंह साहब पहले भी कहा कि आप माहिर वकील हैं, आप बढ़िया प्रवचन कर सकते हैं, आप अच्छा राजनेता बन सकते हैं।
आपने कहा मिट्टी, धरती माता तो मिट्टी रही है, धरती तो मिट्टी रही है। राणा साहब, राणा साहब, मैं सुबह उठता हूं, मैं प्रणाम करता हूं धरती माता को, सुबह शाम को सोता हूं, रात को प्रणाम करता हूं।
दो बातें आपने कही, आप मेरे स्टूडियो में आते हैं, आप आप सम्मानित वकील हैं इस देश के, आप मेरे स्टूडियो में आते हैं, आप जाते हैं, मेरे मेरी पूरी टीम आपके साथ इंटरेक्ट करती है, लेकिन वो आपका नहीं है। ये दुनिया भी किसी की नहीं है, यह भी तो चला चली की बेला है, यहाँ भी जो आया हो जाएगा। तो जितना कुछ है वो क्यों बटोरने के लिए आदमी पागल है? फिर तो उसको बटोरना नहीं चाहिए, उसको जायदाद जमा नहीं करनी है, उसको अपनी संतान संतति के लिए कुछ करना नहीं चाहिए।
कहाँ कोई बटोर रहा है? अगर बटोरे राणा साहब,
तो यह जो दर्शन आपका है, इस दर्शन से बाबा बच जाएगा मुझे ऐसा लगता नहीं है। पानी जल जीवन है, लेकिन बाबा का जल ही जीवनदायी है ऐसा नहीं हो सकता है। जिस देश में गंगा बहती है उस देश में बाबा के आश्रम का जल जो है वो गंगा से ज्यादा पवित्र है।
किसने कहा राणा साहब, किसने कहा मेरा जल ही, जल तो सबका है। नहीं, गंगा गंगा है, लेकिन धरती माता से निकला हुआ जल जल भी है।
सिंह साहब, एक ही सवाल मेरा है और पूरा देश जानना चाहता है, क्योंकि आपको पता है बाबा कब तक सामने आएंगे।
जी, नारायण साकार हरि भारत में है, आश्रम में है, किसी के घर नहीं है, किसी कभी होटल में नहीं रहते हैं, आश्रम में रहते हैं सदैव। जो जहां बुलाता है वहां जाते हैं। अपनी वी आर एस से ली हुई पेंशन का भोजन करते हैं, कभी किसी का भोजन नहीं करते। अपने पेंशन वाले पैसों से अपना और धर्म पत्नी का जीवन यापन करते हैं। माता जी कहते हैं लोग उन्हें आस्था श्रद्धा से वो साथ रहते हैं। ये उनकी जीवनचर्या है। इलेक्शन कोई किसी के लिए कभी वोट कभी नोट नहीं मांगा, किसी राजनेता के लिए कोई चुनाव में नहीं वोट और नोट मांगा, कभी कोई राजनीतिक अभिलाषा नहीं रही। ये बिल्कुल सत्य है, ये बिल्कुल सत्य है। आजकल सोशल मीडिया में राणा साहब आप दुनिया के बड़े पत्रकारों में से हैं। आप देखते हैं यूट्यूब, हमारी अभी अभी सीमा आई पाकिस्तान से, एक साल से अधिक हुआ है। यूट्यूब चैनल से कहां पहुंच गई, ये बटन वो button, silver button, diamond button, ये बटन वो बटन। नारायण साकार हरि का कोई यूट्यूब चैनल नहीं, कोई फेसबुक नहीं, कोई पेज नहीं, कोई इंस्टाग्राम नहीं, कोई ट्विटर नहीं, कोई लिंक्डइन नहीं, कोई फेस, कुछ नहीं। सोचिए आप, फोन मोबाइल रखते नहीं वो कभी अपने पास। ये आज की आधुनिकता में संभव नहीं है। आप कह सकते हो झूठ है, आप ये भी कह सकते हैं, लेकिन अटल सत्य है, कोई यूट्यूब चैनल नहीं, कोई ऐसी कभी अखबार में ज्ञापन नहीं, कभी किसी चैनल पर प्रचार नहीं देते।
नहीं नहीं सिंह साहब, आप सही कह रहे हैं। इस इस दौर के इस दौर के कबीर, हाँ, इस दौर के कबीर, दादू रहीम, चैतन्य महाप्रभु यही हैं, बाबा जी हैं। आप कहते हैं कि बाबा जी पेंशन से जीवन चलाते।
मैं नहीं कह रहा।
मैं मैं मुझे सवाल अब कर लेने दीजिए, आपने कहा अपनी बात। बाबा का जरा हुलिया दिखाओ। ये बाबा का सूट, ये ब्रांडेड चश्मा, ये कपड़ा, पेंशन तो जूते में निकल जाएगी।
चश्मा पैंतीस चालीस हजार का होता है ब्रांडेड, और ये सूट बूट और उनकी जो पत्नी है उनके कपड़े, लकदक, गहने, ये जो आसन जिस आसन बैठते हैं इसमें दो महीने की पेंशन आएगी। अगर इसी से जीते हैं तो फिर चलेगा नहीं। तो ये सारा फरेब है ना। इसका मतलब ये है कि मेरे पास तो कुछ नहीं है, तुम जो सब कुछ देते हो ये भी तुम्हारा, कपड़ा भी तुम्हारा है, ये आसन भी तुम्हारा है, ये गहने भी तुम्हारे हैं, जूता भी तुम्हारा है। मैं तो बस दुनिया में आया हूँ, भोग करके यहाँ से चला जाऊंगा, तुमको बेवकूफ़ बना करके निकल जाऊंगा। जैसे अभी निकल गया, एक सौ तेईस लोग मारे गए, तनिक भी तकलीफ नहीं हुई, पलट करके नहीं देखा। यह देश दहल गया, लेकिन बाबा को इस बात की चिंता थी कि मैं कैसे बच जाऊं। आप इस आदमी की पैरवी करें सिंह साहब।
आपने कहा आसन, वो साथ लेके घूमते हैं, क्या उनकी छोटी सी गाड़ी में उनका आसन आ जाएगा? आयोजक मंगाते हैं, टेंट हाउस से आते हैं, टेंट हाउस वाले रखते हैं, पंडाल उनका नहीं, उनका कोई वो नहीं, उनका क्या जो बुला रहा है। ऐसे तो मैं भी आपके आलीशान सोफों पर बैठ के आता हूं, क्या मेरे हो गए? हम भी कहते हैं, हमारे जूनियर्स कहते हैं सर फोटो खींच दूं आपका, बहुत बढ़िया फोटो आ रहा है। क्या मेरे वो हो गए सोफे? वो आपके हैं, आपकी मेहनत के हैं, इंडिया न्यूज की मेहनत की है, जो सत्यता दिखाता है, जो सच्चाई दुनिया में दिखाता है, उनके हैं, हमारे नहीं हो जाएंगे राणा साहब।
नोएडा नोएडा का आश्रम दिखाओ। सिंह साहब मान लिया कि लोगों ने किया होगा। मैनपुरी का आश्रम मैंने आपको दिखाया, अद्भुत है, आलिशान है। आप भी जाइएगा, चूंकि आप वकील हैं तो वहां भी जाकर के थोड़ा सा आप ठहरिएगा। ये नोएडा है, सरकारी ज़मीन कब्जा की गई और उस पर आश्रम बनाया गया। ये संतत्व है।
क्या उत्तर प्रदेश में सरकारी जमीन पर कोई वर्तमान समय में रह सकता है? क्या संभव है योगी जी के शासनकाल में? क्या ऐसा संभव है? सारी कभी नहीं। नारायण साकार हरि ने जितना मुझे पता है कभी किसी की कोई जमीन नहीं, कोई किसी तरह का किस लिए करेंगे? अगर वो करते तो अपने नाम करते ना, अपने नाम लेते ना। लोग लेते हैं, ट्रस्ट के मुखिया बनते हैं, ट्रस्ट के कंट्रोलर बनते हैं, लेकिन उनकी अपनी कोई निजी संतान नहीं है। राणा साहब मैं भी आपको कर रहा हूं, लेकिन उनकी जो भी संतानें हैं वो सब संगत है, अपने वो लोग हैं, उनका अपना परिवार है, जिनकी वजह से वो व्यथित हैं, जिनकी वजह से वो दुखी हैं।
बहुत सारे ऐसे संत मिलेंगे सिंह साहब, मैं नाम नहीं लूंगा, जिनकी संतानें नहीं हैं, और वो भी ट्रस्ट में उनका कोई कहीं नाम नहीं मिलेगा, कागज़ पे कहीं नहीं है। बहुत सारे संत आपको गिना दूंगा, लेकिन सारा वैभव, सारा सुख, सारा ऐश्वर्य वही भोग रहे हैं, उन्हीं के लिए है, उन्हीं का किया है, लोग जानते हैं और करते हैं। आप बताइए कि जो आदमी अपनी फौज रखता है, तीन तीन तरीके की फौज है, ये सेवादार हैं, एक काले कपड़े वाला है, एक गुलाबी कपड़े वाला है, एक एक भूरे कपड़े वाला है, ये अलग अलग पहचान है। ये आर्मी, पर्सनल आर्मी खड़ा करके रखना, पर्सनल आर्मी बाबा के रास्ते में खड़ा होती है। आपको शासन प्रशासन पर भरोसा नहीं है तो आपने यह सब खड़ा किया है ना, आपने अपना साम्राज्य खड़ा किया, आपने अपनी ताकत खड़ा की। आप कहते हैं कि सोशल मीडिया बाबा नहीं है, क्या जरूरत है जाने की? अगर आपको ही एक ही साथ दो हज़ार क्लाइंट मिल जाएं तो आप काहे को बाकी जगह नेटवर्किंग करेंगे? मुझे ही एक साथ मान लीजिए कि सौ करोड़ मिल जाए, मैं क्यों नौकरी करूं? तो बाबा को तो एक ही साथ ढाई लाख लोग मिल जाते हैं, बाबा जहां भी आ जाते हैं ढाई लाख लोग आ गए, तो बाबा को तो पड़ी नहीं है। बाबा ने जो रास्ता अपनाया, बाबा ने जो जालसाजी की, बाबा ने जो फरेब किया, भोले भाले लोग आते चले गए, वो जाल में फंसते चले गए। आज तो खामियाजा पता नहीं कितने परिवार उठा रहे हैं, जो रोज बिलख रहे हैं लोग, जो बच्चियां रो रही हैं, जो बीवियां रो रही हैं, जो बेटे रो रहे हैं, इनकी आह तो लगेगी ना सिंह साहब, लगेगी।
देखिए, अगर कुछ गलत किया हो तो लगेगी। दोष किसका है? क्या आयोजनकर्ता का दोष है? आप बताइए। पुलिस व्यवस्था थी, क्या कभी किसी ने सोचा था ऐसा हड़कंप मचेगा? क्या सिकंदरा राव हॉस्पिटल की कैपेसिटी थी? क्या एटा, कासगंज, हाथरस, अलीगढ़ के हॉस्पिटल की इतनी लाशें और इतने इंजर्ड सहने की क्षमता थी? नहीं थी उनकी क्षमता। हादसा हुआ है, घटना हुई है, दुखद है। मक्का मदीना में भी घटना हुई,
अरे सिंह साहब, सिंह साहब, सिंह साहब, सिंह साहब, आप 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 आपसे मैं उम्मीद नहीं करता हूं कि आप इस तरह से ना तुलना करें।
सन उन्नीस सौ पैंसठ में कुंभ में भी घटना हुई, आठ सौ लोग मारे गए।
मक्का मदीना में बेहिसाब गर्मी, लू के थपेड़ों के चलते वैसे लोग जो सह नहीं पाए, शारीरिक तौर पर कमज़ोर थे, उनकी जान चली गई। यहाँ आपने लोगों को बुलाया, आमंत्रित किया, उनको वैसे हालात में रखा और फिर आपने भगदड़ की स्थितियाँ पैदा की। तो यहाँ आपकी पूरी की पूरी साजिश है, आपकी हिस्सेदारी है, आप उसके लिए जिम्मेदार जवाबदेह हैं।
मक्का मदीना में परमिशन दी जाती है, वीजा लगता है, रजिस्ट्रेशन होता है, लिस्ट बनती है, पूरी दुनिया से लोग पहुंचते हैं। गर्मी का आभास होना चाहिए था, ए सी लगने चाहिए थे, ए सी सब कुछ होना चाहिए था। फिर तो व्यवस्थापक पे आप बात करिए, फिर तो वहां भी लोग पहुंचे हैं। अगर मना कर दिया जाता, परमिशन नहीं मिलती, वीजा नहीं बनता, नहीं भेजा जाता, तो वहां भी कोई नहीं पहुंचता, एक हजार से अधिक मौतें नहीं होती।
आप उनको डिफेंड करें, मैं ये नहीं कहता हूं, लेकिन सनातन धर्म सॉफ्ट टारगेट है, इसलिए ऐसी बातें उठा दी जाती हैं।
सिंह साहब, आपसे मुझे ये उम्मीद नहीं थी। एक पूरी की पूरी सरकार अपने पूरे प्रशासन शासन अपनी पूरी ताकत के साथ लोगों को बचाने में, उनका इलाज कराने में लगी रही, और यहाँ लाशों का ढेर पड़ा रहा और दिन भर कोई पूछता नहीं, दिन भर किसने।
यहां की सरकार भी लगी रही, यहां की सरकार यहां की सरकार, मुख्यमंत्री योगी जी आए अगले दिन, उनके डी जी पी तुरंत चल दिए, उनके होम सेक्रेटरी तुरंत आए, रात भर रहे।
अरे
माननीय देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने चलते हुए सदन में, राणा साहब चलते हुए सदन में देश के राष्ट्रपति जी के अभिभाषण के बाद समय उन्होंने मैसेज किया।
मतलब हालात हालात बिगाड़े आप, हालात बिगाड़े आप, शासन कानून के खिलाफ काम करें आप, प्रशासन ने जितने की इजाज़त दी थी उससे तीन गुना ज़्यादा लोगों को बुलाएं आप, भगदड़ मचाएं आप, जान लें आप, और कहें कि उसके बाद तो प्रशासन और सरकार योगी जी का की जिम्मेदारी थी। योगी जी की जिम्मेदारी वहां नहीं थी। जो हालात पैदा किए गए वो बाबा के चलते पैदा हुए। आपको मैंने कहते सुना कि बाबा के सेवादार जो थे वो लगे हुए थे।
बिल्कुल उनका कोई रोल नहीं था। वो सेवादार, सबसे सेवादार वो परिवार वाले किसके थे मुझे ये तो बताइए राणा साहब।
सिंह साहब, आप वो
वो परिवार वाले उन्हीं सेवादारों के थे, कोई पाकिस्तान के आतंकवादी परिवार नहीं थे, चाइना के बॉर्डर से नहीं आते थे, वो उन्हीं की बहन बेटियां थी, उन्हीं गाड़ियों पर आई और उन्हीं पर वापस लाश और इंजर्ड बन के गए हैं वहां, उन्हीं पर उन्हीं के थे, कोई बाहर के नहीं थे, किसी के नहीं थे। मैं धन्यवाद करता हूं देश के माननीय रक्षा मंत्री जी का, राजनाथ सिंह, जिन्होंने तुरंत संसद के चलते हुए आदेश करवा के एन डी आर एफ को, डॉक्टर्स की टीम को वहां भिजवाया। मैं धन्यवाद करता हूं देश के प्रधानमंत्री मोदी जी का, राष्ट्रपति जी महोदय का अभिभाषण के जवाब के दौरान उन्होंने अठारहवीं लोकसभा के शुरुआती दिनों में सबसे पहले हाथरस के संदेश को पढ़ा और सरकार का कहा, पक्ष रखा और अपनी बात रखी। दो लाख रुपए का उन्होंने मुआवजा, उत्तर प्रदेश सरकार ने दो लाख का मुआवजा।
उन्होंने ये बताया कि एक संत ने सीधे साधे लोगों को बुला करके मरवा दिया। इस देश के किसी भी नागरिक की जब मौत होगी, इतनी बड़ी तादाद में होगी, तो प्रधानमंत्री का दुखी होना, संवेदना जताना लाजमी है। देश का जो भी जवाबदेह जिम्मेदार ओहदे पर बैठा हुआ व्यक्ति है वो ऐसा ही कहेगा, लेकिन इससे बाबा के गुनाह नहीं बच बच सकते हैं। और सिंह साहब, जब आप बोल रहे हैं ना, तो ठीक बगल में मैं लाशें चला रहा हूँ। ये वो लाशें हैं जो वहाँ गए हुए लोगों के, महिलाओं की, एक सौ तेरह महिलाएं सिंह साहब, कोई घंटों तक नहीं था। और हम तो लगातार हैं उसमें। आपके सेवादार भाग गए, आप कोई इंसान वहाँ नहीं था। वहाँ आस पड़ोस के जो लोग थे वो क्या करते, एक सौ तेरह लाशें लेकर कहाँ जाते। फिर शासन प्रशासन के लोग आए, लाशों की गिनती हुई, आज भी कई लोग लापता हैं। और ये एक बहुत बड़ा हादसा नहीं है, नरसंहार है। इस नरसंहार का कारण जो व्यक्ति है उस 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 उसके वकील आप हैं, और उस वक, उस आदमी को बचाने की आप हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। आप चूंकि अपना फ़र्ज़ निभा रहे हैं, लेकिन उस आदमी का पहला फ़र्ज़ ये बनता था कि वो लोगों के बीच में खड़ा होकर के अपनी गलती मानता, उन परिवारों के प्रति अपनी संवेदना जताता, बोलता कि मुझसे गलती हुई है, मेरे चलते अगर ऐसा है तो इन सब लोगों का इलाज होना चाहिए। और वो लगातार लगातार, भले क्या लगता दुनिया कहती कि नहीं बाबा ये ठीक कर रहा है, बाबा से गलती हुई है, लेकिन बाबा भागा।
जो आप कह रहे हैं उससे उलट बात है। हमारे सेवादार आज भी देखिए अस्पतालों में लगे हुए हैं, तन मन धन से लगे हुए हैं। आज आपको ये नहीं दिखाएंगे हमारे सेवादारों ने दो दो बार ब्लड डोनेशन किया है, दो दो तीन तीन बार ब्लड डोनेशन दिया है, अपनी गाड़ियों पर ले जाके हायर मैनेजमेंट के लिए, हायर ट्रीटमेंट के लिए जहां जा सकते हैं ले जा रहे हैं, हर तरह से लगे हुए हैं। वो एहसान नहीं कर रहे, वो अपने लोगों का इलाज करा रहे हैं, वो अपने उनके परिवार के लोग। आप दो भाग कर रहे हैं, मरने वाले कहीं बाहर के थे, मारने वाले हम थे। ऐसा नहीं है, मरने वाले और बचाने वाले और आयोजन करने वाले और बुलाने वाले और बैठने वाले और व्यवस्था करने वाले एक परिवार, एक संस्कृति, एक जगह के अपने उन्हीं के लोग थे। लेकिन कुछ एंटी सोशल एलिमेंट्स उसमें घुसे जिन्होंने ऐसा हंगामा किया, जिनकी वजह से ये मौत हुई है और बेहद हृदय विदारक मौत हुई है। शासन प्रशासन कोई इतनी मौत के लिए किसी तरह से माइंड से तैयार हो ही नहीं सकता। सन उन्नीस सौ पैंसठ में कुंभ में आंकड़े हैं आठ सौ लोगों की मौत हुई, कोई तैयार नहीं था, इलाहाबाद का भी तैयार नहीं हो सकता इतने लोगों की मौत के लिए, लेकिन दुखद घटना हुई।
सिंह साहब, उस तरह के हादसे और इसमें बहुत फ़र्क है, और जिन परिवारों ने अपने गंवाए हैं उनकी ज़िंदगियां लौट करके नहीं आएंगी। लेकिन मुझे अफसोस है कि इस बाबा के इतना कुछ करने के बाद भी ये, ये लोग समाज में जहर बोते हैं, ये समाज को अंधा बनाते हैं, ये सीधा सीधा लोगों को बरगलाते हैं, भटकाते हैं, भरमाते हैं। ये लोग समाज और देश दोनों के लिए जहर हैं। और मुझे अफसोस इस बात का है कि ऐसे लोगों की पैरवी आप जैसे माहिर वकील करते हैं। कल आप इस बाबा को बचा लेंगे, ये फिर दरबार लगा लेगा और फिर कोई भगदड़ होगी, फिर लोग जान से जाएंगे। आज जिन परिवारों में मातम है वो मातम आगे फिर वो सिलसिला चलता रहेगा। इसलिए आप भी सोचिएगा कि किन लोगों की पैरवी आप करते हैं, किन लोगों को बचा रहे हैं। ऐसे लोगों की पैरवी करने से पहले जो समाज और देश के लिए बेहतर नहीं है, ये झांसा है, धोखा है, फरेब है, लोगों को गुमराह करना है, डोंग है, और हम ऐसे लोगों को बचाते हैं। सब कुछ जानने के बाद भी आप माहिर वकील हैं, आप जाहिर है कल अपने वकील को बचा भी सकते हैं, बचा भी लेंगे। लेकिन मुझे अफसोस ज़रूर रहेगा अगर ऐसा होता है तो। उस आदमी को सामने आना चाहिए।